हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का हमारे यूट्यूब चैनल Archana Online Classes में। आज के इस वीडियो में यहाँ पर हम देखने वाले हैं आपके सिपाही बहाली प्रश्न पत्र लीक कांड से रिलेटेड, जो कि ये सारे न्यूज़ यहाँ पर आपको दिया जाता है हमारे चैनल पर। तो एक नया अपडेट निकल कर आया है, जहाँ पर बताया जा रहा है कि चार दिन तक खुली गाड़ियों में यहाँ पर पेपर जो आपका सिपाही बहाली का यहाँ पर ढोया जा रहा था और एक दशमलव चार एक करोड़ कमीशन की आरोपी कंपनी को पूर्व DGP की लापरवाही से मिला काम, यानी कि जो पूर्व DGP की लापरवाही थी इसी के आधार पर यहाँ पर काम मिला था। और ब्लैक लिस्टेड कंपनी में यहाँ पर प्रश्न पत्र को भी छपवाया गया था। तो और डिटेल्स यहाँ पर हम अपडेट को देखते हैं, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अगर चैनल पर नया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो देख सकते हैं यहाँ पर दिया हुआ है सिपाही बहाली प्रश्न पत्र लीक कांड में पूर्व DGP और केंद्रीय चयन परिषद के तत्कालीन अध्यक्ष एस के सिंघल की लापरवाही के कई उदाहरण जांच में सामने आ रहे हैं। यानी कि यहाँ पर पूर्व DGP भी फंसे हुए हैं और इसके साथ ही ये सब भी मिलकर यहाँ पर जो पेपर लीक करवाया गया है। और यहाँ पर सूत्रों की माने तो ईओयू की जांच रिपोर्ट कहती है कि एस के सिंघल ने अपने दायित्व के निर्वहन में लापरवाही बरती है, यानी कि अपने जो दायित्व कर्तव्य है इसमें लापरवाही यहाँ पर बरता गया है, जिस कारण से ऐसी जो मामला हुआ है। और गलत कंपनी को यहाँ पर प्रश्न पत्र की छपाई का ठेका देने के बाद अब नया मामला सामने आया है, यानी कि जो कंपनी थी वो भी यहाँ पर गलत कंपनी थी, देख सकते हैं ब्लैक लिस्टेड कंपनी थी और वहीं पर पेपर छपवाया गया था। और यहाँ पर जांच रिपोर्ट में अभी सामने आया है कि पूर्व DGP ने यहाँ पर लखनऊ के एक्सल आईसीटी सॉफ्टवेयर जो यहाँ पर प्रा लिमिटेड है, इसको भी सिपाही बहाली का गोपनीय कार्य दिया था। यह कंपनी अजय मिश्रा की है। यानी कि यहाँ पर जो ब्लैक लिस्टेड कंपनी का यूज किया गया जो पेपर को छापने के लिए, और सारा कुछ यहाँ पर छापेमारी किया गया। छापेमारी के दौरान अजय मिश्रा के दफ्तर से जो है पुलिस सिपाही बहाली से जुड़े कागजात, बिहार राज्य कर्मचारी चयन आयोग में बायोमेट्रिक से संबंधित कागजात और अन्य गोपनीय दस्तावेज जो है जब्त किए गए हैं। यानी कि जब जांच की गई तो ये सारे यहाँ पर दस्तावेज जब्त किया गया। और इसके बाद में प्रिंटिंग, पैकेजिंग, बाइंडिंग का काम करती है सारा कंपनी। और अजय मिश्रा को यूपी एसटीएफ ने 2022 में गिरफ्तार किया था और एक कंपनी के मालिक ने यूपी के एक विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर यानी वीसी और अजय मिश्रा पर आरोप लगाया था कि इन लोगों ने बिल पास कराने के लिए एक दशमलव चार एक करोड़ रुपए कमीशन लिया था और यह मामला सीबीआई तक पहुंची थी। यानी कि 2022 में भी इन सभी पर आरोप यहां पर लग चुका था और यहाँ पर बात करें तो कार्रवाई भी हुई थी, सीबीआई तक मामला पहुंच गया था। लेकिन फिर यहाँ पर फिर से यह वारदात का जो है यहाँ पर दिया गया है। देख सकते हैं छपाई का ठेका तो दिया पर ढुलाई की किसी से नहीं की थी बात। और यहाँ पर सारा कुछ लापरवाही बरता जा रहा था, जिस कारण से ही यहाँ पर सिपाही बहाली जो आपका प्रश्न पत्र है वह लीक कांड हुआ है। तो क्योंकि यहाँ पर जो सभी पर इसलिए कार्रवाई की जा रही है क्योंकि लापरवाही बरता गया सभी के द्वारा, कुछ भी यहाँ पर जो है अच्छी तरह से नहीं लिया गया, बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया गया, इस कारण सभी पर अब यहाँ पर कार्रवाई शुरू हो रही है। तो हमारा अपडेट रहा आज का। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें, दोस्तों के साथ शेयर भी करें। Thanks for watching video.